हेलो नमस्कार दोस्तों, धाकड़ hydroponic के इस यूट्यूब चैनल पे मैं अरविंद आपका स्वागत करता हूं। और दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के ऊपर हम लोग बात करेंगे। दोस्तों हम लोग hydroponic में जो कोकोपीट का उपयोग करते हैं, चाहे नर्सरी बनाने में, चाहे हम लोग डीएफटी सिस्टम या एनएफटी सिस्टम के लिए, चाहे ग्रो बैग के लिए, तो कई लोगों के मेरे पास ये क्वेश्चन आए हैं कि हम लोग जो कोकोपीट यूज़ करते हैं उसकी लाइफ कितनी होती है, कहने का मतलब वो एक्सपायरी कब होता है या फिर वो फेंकने लायक कब हो जाता है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग उसके ऊपर बात करेंगे और मेरा जो प्रैक्टिकल अनुभव है उसके मैं डिटेल में आपको बताऊंगा। तो दोस्तों अभी हम लोग hydroponic की बात की जाए तो कोकोपीट का सबसे ज़्यादा उपयोग हम लोग ग्रो बैग के अंदर करते हैं। ग्रो बैग भी जैसे हमारे स्टैंडर्ड ग्रो बैग या स्लैब बैग, दो तरह के ग्रो बैग होते हैं। तो हम लोग हमारे फार्म पे दोनों तरह के ग्रो बैग के अंदर इसका क्रॉप को ग्रो करते हैं। और अधिकतर जो स्लैब बैग होते हैं, जो लंबे होते हैं, वो एक बार हम लोग उसमें कोकोपीट भर देते हैं तो वो लंबे समय तक हम उसको खोल नहीं पाते हैं। तो किस तरह से उसको हम मेंटेन कर रखें या किस तरह से उसको हम लोग ऐसा ट्रीटेड करें कि हमारा जो एक बार कोकोपीट हमने भर दिया वो लगभग 4 से 5 साल तक चले। यह दोस्तों अभी जो मेरा टेबल टॉप स्ट्रॉबेरी कल्टीवेशन वाला जो सिस्टम है, जो कि सामने फार्म है, वहाँ पे जो कोकोपीट हम लोग अभी तक यूज़ कर रहे हैं उसको आज हमको 5 साल हो गया है। जी हाँ दोस्तों, 5 साल से हम लोग एक ही कोकोपीट के अंदर बार बार क्रॉप लगा रहे हैं और कोई दिक्कत नहीं आ रही है। हमारे जो ग्रो बैग थे जिसके अंदर ये कोकोपीट भरा हुआ था वो ग्रो बैग फट गए हैं, क्योंकि ग्रो बैग की भी एक लाइफ होती है, 4 से 5 साल तक ग्रो बैग चलता है। तो 4-5 साल आज हो गए हैं, ग्रो बैग पूरा फट गया है। बट उस ग्रो बैग जब फटा और उसके अंदर से जो कोकोपीट हमने निकाला तो कोकोपीट में कोई प्रॉब्लम नहीं आई, वो एज it is है। तो इसके पीछे क्या रीजन है कि वो इतने लंबे समय तक चला, और रही बात इसकी और आगे कितने चलने की संभावना है, तो इसके ऊपर भी मैंने थोड़ा स्टडी करा है, थोड़ा समझा है। तो मुझे ये बात देखने को मिली है कि कोकोपीट की कोई लाइफ नहीं होती। कोकोपीट हम लोग 10 साल 12 साल तक भी यूज कर सकते हैं। ये कब पॉसिबल होगा ये डिपेंड करेगा आप कोकोपीट को कैसे मैनेजमेंट करते हैं, उसको कैसे रख रखाव करते हैं, उसमें जो न्यूट्रिशन होता है, जो पानी होता है वो किस टाइप से देते हैं, ये सारा चीज उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो दोस्तों मैं आपको मेरे स्ट्रॉबेरी वाला फार्म पे लेके चलता हूँ। दोस्तों ये जो आप मेरे पास में देख रहे हैं ये सारे स्लैब बैग रखे हुए हैं और इसके अंदर जो कोकोपीट मैंने भर रखा है वो पिछले 5 साल से मैं यूज़ कर रहा था और अभी मैंने नए ग्रो बैग लाके इसमें वापस से उसी कोकोपीट को भर दिया है। तो उसी कोकोपीट को भर दिया मतलब इस बीच हम लोग इसको खोल तो सकते नहीं क्योंकि एक साथ रखे रहते हैं, इसको खोल के भरना बड़ा टिपिकल होता है, बहुत झंझट हो जाता है। तो 5 साल बाद जब ये हमारे पुराने जो ये ग्रो बैग है ये फटे, क्योंकि इनकी भी एक लाइफ होती है, ये 4-5 साल चल जाते हैं, बहुत बड़ी बात होती है क्योंकि प्लास्टिक ये ख़राब होता है। तो हम लोगों ने वो सारा प्लास्टिक हटाया और अंदर का जो कोकोपीट था इसको एक बढ़िया सा त्रिपाल पे या फिर नेट पे हम लोगों ने रखा और अंदर से इसके कोकोपीट के अंदर हमारे जो पुराने पौधे थे, जो भी हमारी क्रॉप हम हार्वेस्ट करके इसको निकालते थे, तो कुछ रूट अंदर रह जाती थी, तो वो सारी रूट हम लोगों ने हाथों से बीन के फिर उसको बढ़िया सा वॉश किया। मतलब इतना वॉश किया कि इसके अंदर का जो सॉल्ट है वो सारा रिमूव हो जाए। तो लगभग 2-4-5 बार हम वॉश करेंगे उसको। उसके बाद आखिरी का जो वॉश रहता है उसके अंदर हम हाइड्रोजन परऑक्साइड 1 लीटर पानी में 1 ml, वो भी 3% वाला, कोशिश करें आप फूड ग्रेड ले लें, तो उससे हम लोग इसको वॉश कर लेते हैं आखिरी वॉश में। और उसके बाद 2-4-5 दिन की तेज़ धूप में इसको आप फैला के रख दीजिए। जब ये पूरा सूख जाएगा उसके बाद आप वापस से नए ग्रो बैग के अंदर इसको फिल कर दीजिए और इस तरह से जो भी आपका सिस्टम है उसके अकॉर्डिंग आप उसको रख दीजिए। तो दोस्तों इस तरह से हम लोग हमारे इस कोकोपीट को 5 साल बाद रीयूज कर सकते हैं। पर सवाल ये है कि इसको 5 साल तक कैसे चलाएं। यह दोस्तों इसको 5 साल तक चलाने के लिए भी हमको थोड़ा सा, जब हम कोकोपीट खरीदते हैं उस टाइम पे कुछ चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। जैसे कि आप देखते हैं कोकोपीट की बात की जाए तो कोकोपीट मार्केट में 2 टाइप का मिलता है, low ec और हाई ईसी। पर इसमें एक चीज़ और आप देखना कि यदि आप स्लैब बैग में यूज़ कर रहे हैं, मतलब ऐसी जगह यूज़ कर रहे हैं जहां हम इसको लंबे समय तक भरे रखेंगे, खोल नहीं पाएंगे, तो ऐसे टाइम पे आप कोकोपीट में एक ऐसी चीज़ का ध्यान रखिए कि वो हमारा क्रिस्टल फॉर्म में हो। मतलब low ec हाई ईसी तो हम देखते हैं, पर उसमें क्रिस्टल फॉर्म वाला अगर कोकोपीट होगा, मतलब आप हाथों से छुएंगे ऐसा रगड़ेंगे तो दानेदार कोकोपीट अगर होगा तो अच्छी बात है, वो जल्दी डीकम्पोस्ट नहीं होता है, वो लंबे समय तक चलेगा। पर यदि आपने पाउडर वाला कोकोपीट ले लिया जो एकदम बारीक पिसा हुआ है और वो इसके अंदर भर दिया तो वो 6 से 8 महीने या साल भर में वो एकदम डीकम्पोस्ट हो जाता है, जल्दी सड़ जाएगा। तो आप विशेष ध्यान ये रखिए कि जब आप स्लैब बैग में आप कोकोपीट भर रहे हैं या कोई ऐसे कंटेनर में कोकोपीट भर रहे हैं जहां उसको खाली करना बड़ा झंझट वाला काम है, तो ऐसी स्थिति में आप क्रिस्टल फॉर्म में जो दानेदार कोकोपीट होता है उसका उपयोग करिए। कोकोपीट एक बार आप इसमें भर देंगे, दानेदार जो कोकोपीट आप परचेस करेंगे उसको इसमें भर दीजिए। भरने के बाद अपने सिस्टम पे इसको रख दीजिए और इसके अंदर जो क्रॉप लगाना है, जैसे मेरा जो सिस्टम है ये तो स्ट्रॉबेरी के लिए है, ये 3 लेयर फॉर्म है, ऐसा 5 लेयर, 7 लेयर और 9 लेयर और ऐसा 10 से 12 लेयर का भी हम लोग सेटअप यहाँ डिज़ाइन कर सकते हैं। तो जिसके पास जगह कम है वहाँ पे ये लेयर फार्मिंग हम लोग कर सकते हैं। तो जो स्लैब बैग होते हैं ये स्लैब बैग वर्टिकल फार्मिंग में बढ़िया काम करते हैं। स्टेप बाय स्टेप वाली फार्मिंग में हम लोग स्लैब बैग का उपयोग करते हैं। ऐसा ही एक और ग्रो बैग होता है जिसे हम स्टैंडर्ड ग्रो बैग बोलते हैं। तो स्टैंडर्ड ग्रो बैग का एक कॉन्सेप्ट अलग है, वो बड़ी क्रॉप के लिए हम लोग विडमेट के ऊपर या हॉरिजॉन्टल रख के उसमें बड़े प्लांट लगा सकते हैं। इस वाले सेटअप में हम लोग खाली छोटे पौधे ही लगाते हैं। तो हम लोग जब कोकोपीट को इसके अंदर भर देंगे तो ऊपर से जो पानी देने का सिस्टम होता है, जिसे हम ड्रिप इरिगेशन बोलते हैं या एरो ड्रिपर से हम पानी देंगे या जिस भी विधि से आप पानी देते हैं, ठीक है, पानी दिया ऊपर से तो नीचे प्रॉपर ड्रेन आउट होने के लिए सिस्टम होना चाहिए, मतलब ड्रेनेज के लिए प्रॉपर छेद होना चाहिए। जैसे कि मान लो ये मेरा 3 फीट का ग्रो बैग है, लंबाई में ये 3 फीट है, तो इसके अंदर मुझे 8 से 10 नीचे ड्रेन के लिए छेद करना पड़ेंगे। ये ड्रेन आउट अगर आपने प्रॉपर रखा है तो आपके कोकोपीट की लाइफ बढ़ जाएगी, क्योंकि ये एक पॉइंट होता है कि हम लोग यदि ऊपर से पानी दे रहे हैं, कोकोपीट में जितना उसको सोखने की रहती है उतना वो पानी सोख लेता है, बाकी का पानी वो ड्रेन आउट कर दे तो अच्छी बात है। तो इससे क्या होगा कि हमारा कोकोपीट लंबे समय तक चलेगा। यदि आपने ऊपर से ज़्यादा पानी दिया और नीचे ड्रेन आउट लंबे समय तक चल रहा है, मतलब आपने सुबह पानी दिया और शाम को भी देख रहे हैं वो टप टप गिर रहा है, या कहीं किसी कारणवश वो अंदर ही पानी ठहर गया, तो ऐसी स्थिति में हमारा कोकोपीट बहुत जल्दी सड़ जाएगा। तो पहला तो यही कि आप ये ध्यान रखिए कि ड्रेनेज हमारा प्रॉपर होना चाहिए। दूसरी बात का आपको विशेष ये ध्यान रखना है कि जैसे हम लोग इसमें प्लांटेशन कर देते हैं तो हमको रोज पानी नहीं देना है। कुछ लोग ऐसा करते हैं कि सुबह भी पानी देते हैं, दोपहर में भी पानी देते हैं, शाम को भी पानी देते हैं, तो ऐसी स्थिति में ये कोकोपीट जल्दी सड़ेगा। तो यहाँ पे हम लोगों को रोज पानी नहीं देना है, तो हमको कब पानी देना है? तो यहाँ पे अगर इस टाइप से आप कोकोपीट भर के खेती कर रहे हैं तो यहाँ पे 3 से 4 दिन में एक बार पानी देना है, और 3 से 4 दिन में जो पानी देंगे उसके साथ ही हम लोग जो न्यूट्रिशन होता है वो न्यूट्रिशन इसमें सप्लाई करेंगे। तो इससे क्या होगा, 3 से 4 दिन का हमारा समय बच जाएगा, हमारी बिजली बच जाएगी और हमारे कोकोपीट की लाइफ बढ़ जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो एक सेकंड पॉइंट ये रहेगा कि आपको इसमें बार बार पानी नहीं देना है। बार बार पानी देने से भी हमारे कोकोपीट में सड़न की प्रॉब्लम आती है या ये डिकम्पोस्ट जल्दी हो जाता है। तीसरा एक और आप ऐसा भी करिए कि कुछ लोगों को मैंने देखा है कि वो कोकोपीट के अंदर वर्मी कंपोस्ट ऐड कर देते हैं। तो दोस्तों वर्मी कंपोस्ट एक तरह से ऑर्गेनिक खाद है, वो केंचुओं ने बनाया है। तो इस टाइप से अगर वर्मी कंपोस्ट हम भर देंगे तो उसमें कुछ बैक्टीरिया ऐसे भी रहते हैं जो हमारे कोकोपीट को डिकम्पोस्ट कर देंगे। वो 6-7 महीने या साल भर तक आपको अच्छी क्रॉप मिलेगी, मतलब आपको अच्छा रिस्पांस मिलेगा, बट वो कोकोपीट आपका बहुत जल्दी सड़ भी जाएगा, खराब भी हो जाएगा। तो जहाँ हम लोग सॉइललेस की बात करते हैं या कोकोपीट की बात करते हैं तो आप कोशिश करें वहाँ पे वर्मी कंपोस्ट का उपयोग ना करें, ओनली कोकोपीट होना चाहिए। तो आप ये विशेष बात का ध्यान रखिए कि आपको वर्मी कंपोस्ट या कोई ऑर्गेनिक मैटर इसमें यूज़ नहीं करना है, ओनली वाटर सॉल्यूबल जो प्लांट के अकॉर्डिंग न्यूट्रिशन होते हैं वही हमको इसमें ऐड करना है। एक और चीज़ ये रहती है कि हम लोग जैसे इसमें पानी कब दें, तो मैंने बताया 2 से 3 दिन में, तो वो डिपेंड करेगा हमारे कोकोपीट की नमी को देखते हुए। मतलब ये पौधा तो बोलेगा नहीं, पर हमको ये समझना पड़ेगा कि इसमें नमी कितनी है, उसके अकॉर्डिंग ही हमको 2 या 3 दिन में पानी देना पड़ेगा। गर्मी के मौसम में ये जो है ये आपको मेरे ख्याल से 2 दिन में देना ही पड़ेगा, क्योंकि गर्मी के टाइम पे पौधे पानी ज़्यादा लेते हैं, उसके रूट जोन में नमी कम हो जाती है, इसलिए 2 दिन में। और सर्दी के मौसम में 4 से 5 दिन में आप पानी देंगे तो अच्छी बात है, पर ज़्यादा पानी नहीं देना है, ओवर वाटरिंग नहीं करना है। इसलिए हम लोग इसमें ड्रेनेज कर रहे हैं ताकि आप ओवर वाटरिंग भी कर देते हैं तो सारा पानी नीचे ड्रेन आउट हो जाना चाहिए।
एक और चीज़ का आपको विशेष ये ध्यान रखना है कि हम लोग जैसे हर तीसरे दिन या हर चौथे दिन इसमें पानी दे रहे हैं और स्वाभाविक बात है पानी के साथ हम न्यूट्रिशन, पीएच सब मेंटेन करके दे रहे हैं, तो 15 से 20 दिन बाद एक बार आपको नॉर्मल पानी चलाना है। मतलब ऐसा पानी चलाना है जिसमें किसी प्रकार का कोई सॉल्ट ना हो, कोई न्यूट्रिशन ना हो, या लो TDS का पानी इसमें इतना चलाइए कि अंदर का जो सॉल्ट है जो कोकोपीट के अंदर बैठा हुआ है या फिर जो रूट के आसपास बैठा हुआ है वो सारा नीचे ड्रेन आउट हो जाए। मतलब पूरा जो आपका ग्रो बैग है वो खाली नॉर्मल पानी से नीचे उसको ड्रेन कर दे और अंदर कोई किसी टाइप का कोई सॉल्ट ना हो। तो उसके लिए आपको 1-2 घंटे ऐसा चलाना पड़ेगा और वो भी 15 से 20 दिन का एक शेड्यूल बनाइए कि आप नॉर्मल पानी दीजिए ताकि सारा जो अंदर सॉल्ट है वो सारा बह जाए। उससे क्या होगा, हमारे कोकोपीट की भी लाइफ बनेगी और हमारे जो पौधे हैं उन्होंने जिन न्यूट्रिशन को नहीं लिया है या जिन सॉल्ट को वो ले नहीं पाए वो अंदर कहीं ना कहीं पड़े हुए हैं तो वो भी रिमूव हो जाए। तो इसकी वजह से भी हमारा एक कोकोपीट की लाइफ बढ़ाने का और हमारे प्लांट को हेल्दी रखने के लिए ये टेक्निक भी कारगर होती है। एक और चीज़ ये रहती है कि आप हर 28 से 30 दिन के अंदर इसके अंदर हाइड्रोजन परऑक्साइड से इसको टिटेट करना है। टिटेट करना मतलब आपका जो पानी का टैंक है जहां से आपका न्यूट्रिशन आता है उसी टैंक में नॉर्मल पानी भरिए और उसमें 1 लीटर में 1 ml hydrogen peroxide 3% वाला, वो भी फूड ग्रेड वाला, वो उसमें ऐड करिए और इसमें इतना पानी चलाइए कि सारा ड्रेन आउट हो जाए। इससे क्या होगा, सॉल्ट तो ड्रेन आउट होंगे क्योंकि आपने नॉर्मल पानी लिया है और वो भी हाइड्रोजन परऑक्साइड वाला पानी लिया है, तो और वो जो पानी है वो पूरा इसमें फैल जाएगा। जिससे क्या होगा, इस कोकोपीट में यदि कोई बैक्टीरिया पनपता है या कोई इन्फेक्शन या कोई फंगस डेवलप होती है तो वो हमारा हाइड्रोजन परऑक्साइड की वजह से ये पूरा कोकोपीट साफ हो जाएगा, कहने का मतलब। और कोई बीमारी बनती भी है तो उसके जो जीवाणु है, कीटाणु है, वो सब मर जाएंगे। तो इससे क्या होगा, कोकोपीट भी सेफ हो गया। Then हमारे प्लांट की जो रूट है उसमें यदि कोई फंगस बन रही है, बैक्टीरिया बन रहा है, डिसीज बन रही है, तो वो भी उस हाइड्रोजन परऑक्साइड से कंट्रोल हो जाएगी। तो इससे हमारा ये फायदा हो जाएगा कि हमारे कोकोपीट की लाइफ प्लस हमारा पौधा भी सेफ। हम लोग जो इसमें हाइड्रोजन परऑक्साइड लेते हैं तो हाइड्रोजन परऑक्साइड H2O2 को बोला जाता है। तो H2O2 मतलब उसमें ऑक्सीजन का परसेंटेज भी ज़्यादा रहता है। तो जब हाइड्रोजन परऑक्साइड इसके अंदर जाता है तो हमारे जो पौधे को जो रूट जोन होता है उसको भी ऑक्सीजन चाहिए, तो उसके माध्यम से भी कहीं ना कहीं हमारे पौधे की रूट को ऑक्सीजन मिलती है, जिससे हमारे पौधे में इंप्रूवमेंट देखने को मिलता है, उसकी ग्रोथ अच्छी आती है। तो दोस्तों ये जो छोटी छोटी चीज़ें हैं ये अगर आप विशेष करके ध्यान रखेंगे तो आप अपने कोकोपीट को लंबे समय तक यूज़ कर पाएंगे और कहीं ना कहीं जो इस पे होने वाला खर्चा है वो बचा पाएंगे। और यदि आप DFT में काम कर रहे हैं जहाँ पे नेटपॉट के अंदर आपने कोकोपीट भर रखा है तो उसको भी आप हाइड्रोजन से वॉश करिए, बढ़िया से सुखाइए और फिर यूज़ करेंगे तो वो भी थोड़ा लंबा चल जाएगा। और दोस्तों उसके बाद भी यदि ऐसा लगता है कि यार मेरा कोकोपीट तो ख़राब हो चुका है, अब मैं इसका उपयोग कर ही नहीं पा रहा हूँ, ये एकदम पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट हो गया है, तो ऐसी स्थिति में आप उस कोकोपीट को ये जो स्टैंडर्ड ग्रो बैग होते हैं उसमें यूज़ करिए। स्टैंडर्ड ग्रो बैग के अंदर भी आप 50% तो आपका ये सड़ा हुआ cocopet और उसके अंदर वर्मी कंपोस्ट या कोई भी ऑर्गेनिक मैटर, जैसे कि देसी खाद जिसे हम बोलते हैं सड़ा हुआ देसी खाद, गोबर की खाद, वो 50-50 दोनों ले लीजिए और आपके इसमें स्टैंडर्ड ग्रो बैग में लगाइए और ऐसी क्रॉप लगाइए जो लंबे समय तक चलती हो। जैसे कि हम लोग हमारे धाकड़ hydroponic पे हम लोग गन्ना लगाते हैं, इसके अंदर पाइनएप्पल लगाते हैं, तो ये क्रॉप क्या है 1.5-2 साल चलती है। तो आप ऐसी क्रॉप लगाएंगे 1.5-2 साल उसका उस कोकोपीट का भी उपयोग करेंगे, उसके बाद फिर उसको फेंक दीजिए, फिर कोई दिक्कत नहीं, वो जीरो हो जाता है। तो जब हम लोग स्टैंडर्ड ग्रो बैग में इस टाइप की क्रॉप लगा देते हैं या हमारा डिकम्पोस्ट हुआ कोकोपीट को उपयोग कर लेते हैं, तो वहाँ पे हम लोग कोशिश करें कि ये जो हाइड्रोजन परऑक्साइड है ये वहाँ पे ना चलाएं, क्योंकि वहाँ पे हमने ऑर्गेनिक चीज़ें यूज़ की है और ऑर्गेनिक चीज़ों के अंदर कुछ बैक्टीरिया रहते हैं, कुछ मित्र फंगस होती है, तो वो भी हमारा ये जो हाइड्रोजन अगर वहाँ चला दिया तो उसको ख़त्म कर देगा, तो वो ऑर्गेनिक वे में जो जा रहे थे उसका कोई कॉन्सेप्ट बनता नहीं है। तो ऐसे टाइम पे वहाँ पे ऑर्गेनिक फंजीसाइड का उपयोग करके करिए, जैसे कि ट्राइकोडर्मा होता है, ट्राइकोडर्मा विरिडी भी होता है, या वर्टिसिलियम होता है, या बहुत सारी ऐसी फंजीसाइड आती है या फंगस से रिलेटेड ऑर्गेनिक चीज़ें आती है जो आप स्टैंडर्ड ग्रो बैग में यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको कैसा लगा हमारा ये वीडियो, और यदि आप hydroponic के बारे में और जानकारी चाहते हैं तो हमारे यहाँ हर महीने में एक बार 2 दिन के लिए वर्कशॉप होता है। वर्कशॉप की अगर डिटेल में जानकारी देना चाहूँ तो पहली बात तो हम लोग हैं मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में रतलाम डिस्ट्रिक्ट है और वहाँ पे रियावन गांव में हमारा, और यहाँ पे 2 दिन का प्रैक्टिकली तौर पे वर्कशॉप होता है। और ये हमारा जो पूरा फार्म है, यहाँ पे अंजीर की खेती, आंवले की खेती और अमरूद की खेती, अंगूर की खेती, ये सारी चीज़ें हम लोग यहाँ ऑलरेडी ग्रो करते हैं। और hydroponic की बात की जाए तो सारी हाइड्रोपोनिकली जो भी क्रॉप होती है, चाहे औषधि फसलें हैं, चाहे आपके फ्रूट क्रॉप है, चाहे पत्तेदार सब्जियां हैं, चाहे एग्जॉटिक है, वो सारी हम लोग यहाँ पे ग्रो करते हैं। और अभी इसका मार्केट भी अच्छा बन रहा है तो हम लोग यहाँ पे सेल भी करते हैं और हम लोग सिखाते भी हैं। तो हमारा जो 2 दिन का वर्कशॉप होता है वो हर महीने में एक बार होता है 2 दिन के लिए, तो उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। और आपको डिटेल में प्रैक्टिकली होना है तो हमारे यहाँ अभी आने वाले टाइम में फरवरी के महीने में 7 दिन का वर्कशॉप है, तो उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें आपको यहीं रहना पड़ेगा। यहाँ पे सारा अरेंजमेंट रहता है खाने का और रहने का, तो उसको भी ज्वाइन करके आप प्रैक्टिकली हो सकते हैं hydroponic में। तो दोस्तों यदि आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।